हम आपको बताने जा रहें ताज महल की कुछ रहस नमई बाते हिंडोस्तान में एक एतिहासिक इमारत इसका नाम आम तोर पर सबने सुना ही होगा इस इमारत को दुनिया के साथ अजूबों में से एक गिना जाता है इस ताज महल को बहुत खुबसूरती और बारिकी से बनाया गया है ताज महल के बारे में छोटा मोटा तो सभी जानते हैं पर ताज महल के रहस्ती के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं क्या आप जानते है ताज महल के मकबरे पर एक छेट भी है हम आपको बताते हैं ताज महल बनकर जब तयार हो गया था तो शाजाने मजदूर के हाथ कटवा दिये थे ताकि ऐसी खुबसूरत इमारत और ना बन सके और इस फैसले को सुनकर मजदूर ने जान बूच कर मकबरे की छत में छेट जाता है दित्य विश्वियूद के दोरान ताज महल को अच्छी तरह से बांस से ढख दिया गया था ताकि दुश्मनों को इस पारे में पता ना लगे इस परकार भारत पाक यूद जो 1971 में और 9-11 जैसी घटनाओं के बाद भी ताज महल को सुरक्षित रखने के लिए बां ताज महल की गुम्मत पर ना गिरे ताज महल बनने का आधार एक लकड़ी थी ताज महल को एक ऐसी लकड़ी से बनाय गया है जो पानी मिलने पर ही मजबूत बनी रहती है और इस लकड़ी को मजबूत बनाती हैं वहां की उम्रह न दी ताज महल को बनाने में बेश कीमती पत्थरों का इस्तमाल किया गया था जो 28 तरे के पत्थर थे और इन पत्थरों को चीन, तिबबत और श्री लंका से लाया गया था इस बेश कीमती पत्थरों को अंग्रेज अपने प्रेटिश शासन काल में उखाड कर ले गया थे ताज महल को विश्व में सबसे जादा देखी जाने वाली इमारत भी कहा जाता है यहाँ एक दिन में आय सहलानी जिनकी संख्या 12,000 तक होती है इसलिए विश्व का सबसे जादा देखी जाने वाली इमारत है शाह जहां अपने लिए भी एक काला ताज महल बनवाना चाहते थे लेकिन उनका ये सपना सपना बनकर ही रह गया क्योंकि उनके बेटे औरंग जेब ने उनको कैद कर लिया था क्या आप जानते हैं ताज महल की सबसे पहली सेलफी जोर्ज हैरिसन ने ली थी हम आपको बता दें कि ताज महल का रंग भी बदलता है या सुबह में हाला कि गुलाबी और शाम की समय में धुंदला सफेद दिखता है ये थी SM News की रिपोर्ट